Hello student, welcome back to my channel Samrat Academy. Student, मेरा नाम है आकाश और आज की वीडियो में आप लोगों को बताना हूं Class 10 Hindi के 5 mahatvpurn jivan parichay जो कि 2023 Board exam में पूछा जाएगा ही जाएगा, ठीक है। और मैं 5 mahatvpurn jivan parichay बताऊंगा जिससे आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो पूरा का बिल्कुल आप लोगों का 6 नंबर तैयार हो जाएगा, क्योंकि 3 नंबर आप लोगों का जीवन परिचय एक पूछा जाता है कवि का और 3 नंबर का एक जीवन पूछा जाता है लेखक का। तो मैं दोनों बताने वाला हूँ, लेखक का जीवन परिचय और कवि का जीवन परिचय। कौन सा 2023 के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट जीवन परिचय आपको याद करके जाना है और साथ ही साथ मैं इस वीडियो में आप लोगों को याद भी कराऊंगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो से 6 नंबर आप लोगों का बिल्कुल पक्का है। तो क्या है, कैसे याद करना है, देखिए 5 mahatvpurn jivan parichay। तो पहला आप लोग देखिए ये लिखा हुआ है लेखक, तो लेखक में मात्र 2 ही जीवन परिचय आप लोगों को याद करके जाना है। एक आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का और दूसरा जयशंकर प्रसाद जी का। देखिए मात्र 2 ही जीवन परिचय आपको याद करना, ज्यादा कुछ याद करने की जरूरत नहीं। 2 याद करेंगे तो दोनों में से कोई ना कोई एक आएगा, 100% आएगा, या तो दोनों दे सकता है तो दोनों में से कोई एक करना होता है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल और जयशंकर प्रसाद। और हम कवि की बात करें तो कवि में 3 लोगों का जीवन परिचय आपको याद करके जाना है। एक आपके सूरदास जी, दूसरा आपके तुलसीदास जी और तीसरा आपके हैं बिहारी लाल जी, ठीक है। ये 3 लोगों का जीवन परिचय आप लोगों को याद करके जाना है। चलिए अब मैं सबको याद भी करा देता हूं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के जीवन परिचय। तो जैसा कि देख पा रहे हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, यहाँ पे सब कुछ आप लोगों को अच्छे से दिख रहा होगा। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जीवन परिचय याद करना है तो कौन सा पॉइंट आप लोगों को याद करना है वो पॉइंट आप लोगों को जरूर से लिखना है, नहीं तो नंबर बिल्कुल नहीं मिलने वाले हैं आपको। देखिए नाम, नाम तो आपको लिखना ही है, फिर इसके बाद जन्म, ये पॉइंट आपको याद होने चाहिए, इसी को हाईलाइटेड करके लिखना है, इसी को एग्जामिनर देखकर नंबर आपको फुल देता है, बीच में आप कुछ भी लिखे रहिए, हाईलाइटेड पॉइंट यही है बस। एग्जामिनर जब कॉपी चेक करता है आप लोगों को तो जीवन परिचय चेक करेगा तो बस यही हाईलाइटेड पॉइंट देखेगा, ठीक है, कि जन्म कब हुआ था। तो जन्म कब हुआ था तो अठारह सौ चौरासी ईस्वी में, सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में जन्म हुआ था आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। और जन्म स्थान कहाँ पे उनका जन्म हुआ था तो बस्ती जिले के अगोना ग्राम में, बस्ती जिले के अगोना ग्राम में उनका जन्म हुआ था। और पिता का नाम था चंद्रबली शुक्ल, क्या था, चंद्रबली शुक्ल नाम था। मृत्यु कब हुआ तो 1941 को मृत्यु हुआ। और उनके महत्वपूर्ण रचनाएं, रचनाएं तो लिखना ही लिखना है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल की महत्वपूर्ण रचनाएं आपका चिंतामणि हुआ और विचार वीथी हुआ, ठीक है। तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय याद हो गया ना आप लोगों को। जन्म अठारह सौ चौरासी, मृत्यु उन्नीस सौ इकतालीस, पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल, जन्म स्थान बस्ती जिले के अगोना नाम ग्राम में। चिंत-, रचना उनकी चिंतामणि और विचार वीथी है, ठीक है। तो इस प्रकार आप लोगों को याद हो गया होगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय।
इसके बाद हम इसको हटाते हैं, बात करेंगे दूसरे नंबर पे आएंगे जयशंकर प्रसाद जी। जयशंकर प्रसाद जी का जीवन परिचय आप लोगों को कैसे याद करना है, तो नाम तो उनका लिखना ही लिखना है। जन्म कब हुआ था उनका, तो 1890 ईस्वी में जन्म हुआ था जयशंकर प्रसाद जी का। जन्म स्थान कहाँ हुआ था उनका जन्म, तो काशी में हुआ था। कहाँ पे? काशी में। पिता का नाम था देवी प्रसाद। क्या था? देवी प्रसाद पिता का नाम था। इसके बाद मृत्यु, तो मृत्यु सन 1937 ईस्वी में हुआ था। मृत्यु उनका कब हुआ? 1937 ईस्वी में। उनकी कुछ महत्वपूर्ण कृतियां हैं जयशंकर प्रसाद की, जैसे स्कंद गुप्त हुआ, अजात शत्रु, कामना, एक घूट, ये महत्वपूर्ण कृतियां हैं। तो कृतियां याद करना है आप लोगों को जरूर से। तो कृतियां, मृत्यु, पिता का नाम, जन्म स्थान, जन्म कब हुआ था, ये सारी चीजें क्लियर हो गई। इतना पॉइंट आपको याद होना ही चाहिए, यही पॉइंट आप लोगों के एग्जाम में लिखना है और फुल मार्क्स आपको मिलेंगे। चलिए, ये तो लेखक के थे। अब कवि की बात करते हैं, तो कवि में पहले आते हैं सूरदास। तो सूरदास का जन्म कब हुआ? तो सूरदास का जन्म हुआ सोलह सौ, अरे चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में। सूरदास का जन्म कब हुआ? 1478 ईस्वी में जन्म हुआ। और कहाँ हुआ था? तो रूनकता ग्राम में, रूनकता ग्राम में हुआ था उनका जन्म। पिता का नाम था पंडित रामदास। पिता का नाम पंडित रामदास। मृत्यु का स्थान कहाँ उनका मृत्यु हुआ था? पारसौली, पारसौली में उनका मृत्यु हुआ। और किस सन में हुआ था? तो 1583 ईस्वी में उनका मृत्यु हुआ था। कृतियां उनकी महत्वपूर्ण कृतियां हैं सूरसागर, सूर सरावली और साहित्य लहरी, यह महत्वपूर्ण कृतियां उनकी हैं। तो I hope clear हो गया होगा महत्वपूर्ण कृतियां उनकी। और मृत्यु 1583, जन्म 1478 ईस्वी में, मृत्यु का स्थान परसौली, पिता का नाम पंडित रामदास। चलिए आगे हम बात करेंगे चौथे नंबर पे। चौथे नंबर पे आएंगे तुलसीदास। तुलसीदास का सबसे पहले आप लोगों का नाम लिखना है। जन्म 1532 ईस्वी में हुआ था। और जन्म स्थान कहाँ पे उनका जन्म हुआ था? तो राजापुर गांव में। कहाँ पे? राजापुर गांव में हुआ था। और माता का नाम तो हुलसी, माता का नाम क्या था? हुलसी था। और पिता का नाम तो आत्माराम दुबे। क्या था? आत्माराम दुबे था। इसके बाद पत्नी का नाम, तो पत्नी का नाम था रत्नावली। पत्नी का नाम क्या था? रत्नावली, तुलसीदास के। और मृत्यु और स्थान, तो मृत्यु हुआ था 1623 ईस्वी में। किस स्थान पे? तो काशी में उनका मृत्यु हुआ था 1623 ईस्वी में। इसके बाद महाकाव्य, उनकी महत्वपूर्ण एक महाकाव्य थी रामचरितमानस, जो कि सबको याद होगा। ठीक है, महत्वपूर्ण उनकी महाकाव्य थी। तो I hope आपको तुलसीदास का भी सारा कुछ डिटेल में याद हो गया होगा आप लोगों को। ठीक है, ये मेन पॉइंट है, यही याद करना होता है, यही आप लोगों को हाईलाइटेड करके लिखना है। इसके बाद हम बात करें तो बिहारी लाल जी। ठीक है, बिहारी लाल जी आते हैं। और बिहारी लाल का पहले तो आप नाम लिखना है। उनका जन्म हुआ था 1603 ईस्वी में। जन्म स्थान तो देखिए बसुआ, बसुआ कहाँ पड़ता है? तो गोविंदपुर गांव, बसुआ के जिले गोविंदपुर गांव में उनका जन्म हुआ था और पिता का नाम था पंडित केशवराव चौबे। क्या नाम था? पंडित केशवराव चौबे उनका नाम था, उनके पिता का नाम। और मृत्यु हुआ था सोलह सौ तिरसठ, मात्र साठ वर्ष की उम्र में उनकी मृत्यु हो गई। और रचना उनकी महत्वपूर्ण रचना है बिहारी सतसई, देखिए उनके नाम पे ये आधारित है, बिहारी लाल है उनका जो रचना है बिहारी सतसई, तो याद भी हो जाएगा आप लोगों को आसानी से। तो यह था। तो देखिए इस वीडियो में हमने पांच महत्वपूर्ण जीवन परिचय, आप पूरा ये तो यही याद करना है, इसके बाद नहीं प्रश्न पूछा जाएगा। और हमने याद भी करा दिया आप लोगों को, मेन मेन पॉइंट बता के कौन सा पॉइंट याद करना है। तो आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल पर नहीं किए तो, ठीक है। डेली वीडियोस आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की मिलेगी हर एक सब्जेक्ट की, और नब्बे परसेंट टारगेट लेकर इस साल हम लोग Board exam की तैयारी करा रहे हैं। तो आई होप क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।